किक फिफ्यू पेयननिक करनी कैसे हमने चलना कैसे मैं सबगई है यॉय डिलूर अप्वायलो अब हम क्या करेंगे सप्धिटू सेप्धिम लगा रहे हैं उसमेंज महारे पास possible आ रहे हैं ठीक है वो आ जा कि एक आदा बड़ प्रड्यूस करते हैं तब तक क्या होता है कि दो तिन साल में हम दो चार बड़ प्रड्यूस करते हैं तब तक उसका जो peak time है वो घुजर गया होता है उसके बाद आप प्रड्यूस भी कर लेंगे आज आपको पता ह तीन साल के बाद वो बड़ प्रड्यूस होता है उस टाम मार्केट में शायद उसकी पचास जार साट जार लाख रूबे कीमत चार रही है बंदें ने सोचाते है कि यार मेरे पास ये बड़ आ जिना आज हम लगा रहे हैं और सोच हमारी क्या है धाई तीन लाख रूबे का यार ये पेर है याप बड़ उस जें से चलते हैं दो साल गुझाया देती है तीसरे सौल जब वो बड़ पर्ड्यूस होता है हमारा जे वो ही होता है यार इतनने का खिले तो चलते हैं तो पता चलता बाद यह 50 जार लाग रूपए का रह गया हो तो बंदश बंदा डिशा आप देख रहे हैं वेल्कम एवरी फेस्बूक एंड यूट्यूब चैनल आज मैं आप भाईयों और बहनों से फ्यूचर पेरिंग के बारे में बात करना चाहता हूँ कि हमें आने वाले दोर में क्या बड़ ऐसा लगाएं जो आने वाले दो हजार तैईस और दो हजार चोबिस कि हमें साल दो साल में कौन सा बड़ बहतर रहेगा कौन से हम पेरिंग करें जो से हम फ्यूचर पेरिंग कहते हैं देखे जब भी कोई बर्ड आता है मार्किट में फ्यूचर पेरिंग यही होती है उसकी कि वो दो साल तीन साल तक मार्किट में वर रहेगा और हम फ्यूचर पेरिंग क्यों कहते हैं इसका क्या मकसद है, हाला के मेरी नजरिये के साथ से हर बर्ड का future है, हम specially किस चीज़ को कहते हैं, किस चीज़ को हम समझते हैं, कि ये future bird है, उसका मतलब ये होता है, कि ये वाला bird हमें आने वाले साल, दो साल, तीन साल तक अच्छा profit देगा, हम उसको future bird कहते हैं, सबसे पहले हमें market देखना पड़ती है, market में जो bird कम होगा, जरी बात है, उसकी production अभी होनी है, market में अभी उस bird ने आना है, उसको हम future bird गिनते हैं, और उसकी market value क्या है, वहां से हम अंदाजा लगाते हैं, कि ये bird कितनी देर रहेगा, और कितना profit देगा, for example, इस time जो नजर आ रहा है, व simple dilute to dilute, इसकी pairing करें, या फिर अगर पैसे ज्यादा है, तो dilute upline into dilute upline की pairing करें, ये दो bird होगे, dilute और dilute upline, इसी तरह pale fellow और उसके साथ आप एक split pale fellow लगाएं, या फिर pale fellow upline और दूसी तरह आप लाइं, ये bird लगाएं, ठीक है, आपको मैंने बता दिया है, pale fellow upline या प्लाइं से पिर pale fellow उसमें green, blue, par blue आप कोई भी bird लगा सकते हैं, और अगर आप इन दोनों को mix करते हैं, और तीसरी imitation हमारे पास क्या आ रही है, जैसे के visually bird आएगा, dilute, upline, pale fellow, ये तीनों चीज़ी होंगे, green में हो जाएं, blue में हो जाए या जिसे हम पार बिलू, upline, pale fellow, dilute कहते हैं, ये तीनों की imitation है, इसके इलावा मिस्ची पर काम कर सकते हैं, वैसे मुझे मिस्ची बहुत प्यारा लगता है, क्योंकि ये सब bird से हट के हैं, ठीक है, खुबसूरत bird है, और जब आप इसके light बंद करके, इसके feather के उपर आप torch ल करते हैं, violet color का color नज़र आता है, हाला कि बाकी birds में ऐसा नहीं है, तो इसलिए हाँ से भी मुझे, अ, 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 बहुत खुबसूरत bird लगता है, misty, misty, simple पे आप करें, misty, upline पे करें, misty, upline, split, fellow में चले जाएं, split, dilute में चले जाएं, और इसी तरह, आपको मैं कहना चाहूं तो मैं उसको कहूंगा कि बाइजन visual bird की तरफ आएं, और इसके साथ मैं एक और बात add करना चाहूंगा, future bird का मतलब बला क्या होता है, आपके पास, confirm, visual bird, उसकी future pairing करें, ठीक है, आने वाले दोर में future bird जो होगा, वो visual bird होगा, split का future इतना नहीं होता, possible to possible का future इतना नहीं होता आपने possible से शुरू करते हैं, split में जाते हैं, split से जाके, visual में जाते हैं, ठीक है, वो आपको साल, दो साल, इनी चक्रों में लग जाते हैं, और जब तक आप produce करवाते हैं, visual bird, आपको दो से तीन साल गुजर गए होते हैं, फिर क्या होता है, यार मैंने ये, अपना bird, यार, future पेरिंग मैंने सुनी थी, तो आज याप bird मेरे पास दो साल बाद produce हुआ है, दो साल बाद भाएजन हर बंदे के पास आजाना है, ठीक हो गया, हर बंदे के पास आना है, तो उस bird का rate नीचे आना है, मैं आपको अभी से बता दूँ, dilute का rate नीचे आना है, pale fellow का भी rate नीचे ठीक है, आप कोई भी mutation कर ले, उसका rate नीचे आना है, उसका मकसद क्या होता है, जब एक बंदे के पास है, दस बंदों के पास है, उसका rate हाई है, जब सब के पास mutation हाई, यह हर बंदा market में उसको sale out करने के लिए आता है, तो जहरी बात है, फिर market में हर बंदा कहता है, मेरा B स slight fla회던 का रहें उसमेंया पास possible ना ररे ए ठीक है आज आ के एक अधा बड़ पाड़ प्रोड्यूज करते हैं तब तक क्या होताइ कि दो तीन साल में हम दो चार बड़ प्रोड्यूज करते हैं तब तक उसका जो पीक ताहीम है वह घुजर गया होता है । उसके बाद आप प्रड्यूस भी कर लेंगे, आज आपको पता है कि यार मार्केट में डाइलूट अपलाइन, डाइलाका, तीन लाका पेर कर लेंगे, वैसे तो रेड इसका उपर है, मैं रेड पे बात नहीं करता हूँ, तो आप आज प्रड्यूस करना शुरू करते हैं, जब आपके पास तीन साल के बाद वो बड़ प्रड्यूस होता है, उस ताम मार्केट में शायद उसकी पचास जार, साट जार लाक रुबे कीमत चार रही है, आज हम लगा रहे हैं, और सोच हमारी क्या है, धाई तीन लाक रुपे का यार, यह पेर है या बड़ है, उस जेन से चलते हैं, दो साल गुझार देती हैं, तीसरे साल जब वो बड़ प्रड्यूस होता है, हमारा जेन वही होता है, इसमें बड़ निकल आया ना, बाजन दो जुचर प्लैनिंग करनी पड़ती है, आपको अब मैंने जो बड़ बता रहा है, आप कोशी करें कि इस सीजन में आपके पास वो बड़ लगें, अगला पूरा साल आप उस बड़ से सिर्फ और सिर्फ प्रफट कमाएं, ज्यादा बचे आते हैं, कम आते हैं, वो बहतर जा कि जी हम सप्लिट तु सप्लिट लगाएं तो एक आदा बच्चा निकलेगा, बैजन पैसे लगाएं, जेकर अगर डैलूट पर काम करना है, एक वीजवल डैलूट पकड़े, पार बिनू डैलूट ले लें, साथ बिनू डैलूट लें, आपको पता है गरीन डैलूट के प आप बचेंगे जितने भी आएंगे 100% डाइलूट होंगे फीक हो गया अब उसकी मार्केट में वैली होगी पेल फैलो आपने लगाना एक वीज्वल लगाएं एक सप्लिट लगाएं क्योंकि रैड डाई है मुटैलिटी के लिए हमें ये एक सप्लिट लगाना पड़ता है क् हम डाईलूट कोई रैट इभडव नहीं है मिच्टी है कोई रैडि इभडव नहीं है इसी तरह तो हम उसमें भी सप्लिट ले जाते हैं जया में पहस ना चार पेर लागें सप्लिट हमने कौान किटी बेनी कौालिटी पे काम करना है थे वप रखें अच्छे पेर रखें चाहे आप 10 पेर की जगा चार पेर लगा लें लेकिन अच्छे लगाएं जिसकी डिमांड होगी सबसे पहले डिमांड किस बर्ड की खतम होती है possible to possible जब मार्किट में वो बर्ड आगे हैं अब विजमली डालूड आगे है तो आप आज भी मार्किट में क्या काम कर रहे है possible to possible लगा लो उसकी सबसे पहले value खतम हो जाएगी उसके बाद किसकी value खतम होगी splits की या बेपा green fisher है split dilute है split blue fisher है split dilute है उसकी market खतम होगी फिर end बेर आगे visibly dilute बड रहे जागा ठीक है उसको हम गिनते हैं कि आने वाले दो तिन साल वो चलेगा pale fellow चलेगा अच्छा भई और बेनो आप में अक्सर देखा होगा मैं birds for sale के लिए लगाता हूँ ज्यादा तर मेरे bird जो अलहम दिले ले बिखते हैं या मैं लगाता हूँ आपने घोर किया होगा मेरा वीजवल टू वीजवल बड़ होता है या सप्लिट टू वीजवल होता है कभी भी आपने मुझे नहीं देखा होगा possible to possible निकल आए क्योंकि new fancy फस्ता ही यहां से है उसको सिर्फ यह पता होता है कि बस सुनने में आता है यार possible pale fellow है possible dilute है उसके जहें में possible का का मिनकर रहा दमाग सिर्फ यह काम कर रहा है possible जहीं से निकल गए आगे dilute possible dilute possible pale fellow possible applying की пожilline dilute वह सब possible होते हैं उसके चक्रों में आपका बहुत ज्यादा time waste हो जाता है बज़ें चार पेर की जगा एक पेर लगाएं अच्छा लगाएं ठीक है उससे आपको फाइदा भी होगा और वो पेर वो वीज्वल बड़ा के पास अगर आज डैलूट निकलता है ना वो डैलूट चलेगा दो तिन साल ये सप्लेट ये पॉसिबल ये वाले बड़न नहीं चलेंगी तो इसलिए सोच समझ के आपने जो भी काम करना है वीज्वल बड़ पे काम करें वीज्वल बड़ पे फ्युचर वो फ्युचर बड़ भी किना जाता है और लांग टाइम वो बड़ चलता है सबसे पहले मार्किट से सप्लेट और पेल फैलो की वैल्यो खत्म होत है जो मैं बताना चाहता हूं लेकिन टाइम भी मुझे बड़ा तंग करता है कि यार दस बारा मिंट आट मिंट के अंदर अंदर वीडियो बननी चाहिए तो मैं आप करना से यह रिक्वेस्ट करूंका आप मुझे यूट्वब पर कमेंट करके बताएं कि वीडियो मैं कितने मिन्ट की बनाया करूं क्योंकि बीज में कुछ लोग होते हैं वा कहते हैं सार आपकी वीडियो मजई की-दी लेकिन काफी लंबी हो गहाना है क्वाफी लोग हैंट्स्री लगा के सुनते हैं तो डिस्ट्रब होते हैं तो आप लोगों ने मुझे ये कमेंट करके बताना है कि जी मेरी वीडियो अगर मैं और कुछ बताना चाहता हूं उसको मैं दो पार्ट बना दिया करूं एक ही वीडियो के या एक ही वीडियो में आपको जितना बतासकता हूँ या तफसील के साथ तो इस चक्रों में वीडियो हिग्टी हो जाती है अमीद करता हूं इन्छाला ये चौ्टी से अपलेगों काफी हैलप मिली होगी और हम तीनों भाईों को अपनी दौाओं में याद रखें इंशालला फिर मुलाकात होगी असलाम आलेकुम रहमतुल्लाव नहीं कर दिक ढ़न को था gur कि असला बाए आलेक्शों में याद रहा ए ? रहा याद É रव झालेक्श fiction प्लिघा